भारत में बेटियों को नोचा गया, सरेआम घुमाया गया। अपने आप को छप्पन इंच के सीना कहने वाले व्यक्ति छप्पन दिन बीत जाने के बाद भी manipur में जाने की हिम्मत नहीं दिखाई। सिर्फ वह कहते हैं कि दुखी है, पीड़ा हुआ। अरे आपका कर्तव्य कहाँ चला गया? आपने नारी सुरक्षा की बात कही थी, आज कौन सुरक्षित है भारत में? देश के प्रधानमंत्री जहां narendra modi है, वहां बेटियों को सरेआम घुमाया जाता है नग्न अवस्था में, उनके जिस्म नोचे जाते हैं, उनको बलात्कार किए जाते हैं, अंततः उसको मार दिए जाते हैं।
नमस्कार, मैं विकास सिंह और आप देख रहे हैं Deswa News. manipur नाम सुनते ही दिलो जहन में बस एक वीडियो दौड़ जाता है, जिस वीडियो में देश की दो बेटियों को नग्न अवस्था में करके उनको सड़कों पर घुमाया जाता है और उनके साथ सामूहिक दुष्कर्म किया जाता है। इस पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ Congress के मुख्य प्रवक्ता राजेश राठौर जी हैं। आ, सर, इस घटना को आप कैसे देख रहे हैं?
जिस रूप में संपूर्ण भारत के लोग देख रहे हैं, जिस रूप में संपूर्ण विश्व के लोग देख रहे हैं, जिस रूप में आप देख रहे हैं कि किस प्रकार से इस भारत में, भारत के एक राज्य में बेटियों के साथ किया गया, निर्वस्त्र घुमाया गया, उसके जिस्म नोचे गए और भारत सरकार और वहाँ के मुख्यमंत्री टुकुर टुकुर देखते रहे। और प्रधानमंत्री ने जब मुंह खोला अस्सी दिनों के बाद, तो मात्र बत्तीस सेकंड में पीड़ा और वेदना की बात बोली, लेकिन कर्तव्य निष्ठा की बात उन्हें नहीं बोली। तो पूरा देश शर्मसार है इस कृत्य से कि किस प्रकार से इस भारत में बेटियों को नोचा गया, सरेआम घुमाया गया, उसकी वीडियो बनाया गया, तब भी प्रधानमंत्री टुकुर टुकुर देखते रहे। उस राज्य के मुख्यमंत्री को बर्खास्त तक नहीं किए और आज तक प्रधानमंत्री वहां घूमने तक नहीं गए। ऐसे स्थिति में हम सब देशवासी शर्मिंदगी महसूस कर रहे हैं कि अपने आप को छप्पन इंच के सीना कहने वाले व्यक्ति छप्पन दिन बीत जाने के बाद भी manipur में जाने की हिम्मत नहीं दिखाई। हिंदू मुस्लिम पे राजनीति करने वाले व्यक्ति अब बताए ना कि manipur में जिन बेटियों को नोचा गया वह भारतीय थी या किसी जात के थी? वह हमारे घर की बेटी थी और आज सब का मुंह बंद है। चालीस एक सौ चालीस करोड़ आबादी में सिर्फ मंत्रिमंडल के लोग छोड़कर, प्रधानमंत्री जी को छोड़कर और स्मृति ईरानी जी को छोड़कर बाकी सब शर्मिंदगी से अपना सर झुका चुका है। इस घटना से हम सब चाहते हैं कि इसके बाद ऐसी घटना देश में न घटे।
राहुल गांधी manipur गए थे लेकिन उनको जाने नहीं दिया जाता है, रोक दिया जाता है। क्या दोबारा राहुल गांधी फिर जाएंगे?
राहुल गांधी रुकने वाले हैं। कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक की यात्रा की है उन्होंने। उन्होंने खेतों में जाकर धान रोपा है। राहुल गांधी जी को उत्तर प्रदेश में रोका गया, जहां भी बलात्कार पीड़ित से मिलने जा रहे थे वहां भी उनको रोका गया।
manipur में भी रोका गया। अब देखिए राहुल गांधी जी के आने के एक महीना के बाद दो महीना पुराना वीडियो वायरल हुआ, तब भी प्रधानमंत्री जी का मुंह नहीं खोला। सिर्फ वह कहते हैं कि दुखी है, पीड़ा हुआ। अरे आपका कर्तव्य कहाँ चला गया? आप वेदना गाने, आप घड़ियाली आंसू बहाने के लिए नहीं है, देश के प्रधानमंत्री हैं, अपने कर्तव्यों का बोध होना चाहिए आपको। आपका कर्तव्य सिर्फ इसलिए नहीं कि आप दुनिया में घूमते रहें, आप बड़ी बड़ी भाषण करें। आपको काम के लिए जनता ने वोट दिया था, आपने नारी सुरक्षा की बात कही थी, आज कौन सुरक्षित है भारत में? तो हम सब अंतरात्मा से बहुत दुखी हैं, पीड़ित हैं और अपने आप को शर्मिंदगी महसूस कर रहे हैं कि देश के प्रधानमंत्री जहां narendra modi है, वहां बेटियों को सरेआम घुमाया जाता है नग्न अवस्था में, उनके जिस्म नोचे जाते हैं, उनको बलात्कार किए जाते हैं, अंततः उसको मार दिए जाते हैं और देश के प्रधानमंत्री टुकुर टुकुर देखते रहते हैं, चुप्पी साध देते हैं।
बीजेपी का हमला आ रहा है सर विपक्षी एकता को लेकर। उनका कहना है कि manipur में बीजेपी की सरकार है इसलिए सभी दल बीजेपी पर हमला कर रहे हैं, बंगाल पर क्यों नहीं कुछ बोलते?
हम लोग किसी सरकार पे नहीं बोल रहे हैं, हम बोल रहे हैं manipur में जिस प्रकार से दो बहनों को नग्न अवस्था में घुमाया गया, उनके जिस्म नोचे गए, उनको बलात्कार किया गया, उनको अंततः हत्या कर दी गई, हम उस पर बोल रहे हैं, हम सरकार पे नहीं बोल रहे हैं। सरकार किसी की हो, हमें न्याय चाहिए, हम न्याय के लिए गुहार कर रहे हैं। तो प्रधानमंत्री न्याय की बात नहीं कर सकते क्योंकि narendra modi के राज में सिर्फ और सिर्फ अन्याय होता है।
बंगाल में भी तो ऐसी कई घटना देखने को मिली है सर, जहां पे बेटियों के साथ में बलात्कार की घटना कई बार सामने आ चुकी है, वहां पे जलाया भी जा चुका है कई महिलाओं को, लेकिन इस पर कब तक Congress चुप रहेगी?
भारतीय जनता पार्टी कीचड़ को कीचड़ से धोना चाहती है, अपराध को अपराध से खत्म करना चाहती है, बलात्कार को बलात्कार के उदाहरण देकर खत्म करना चाहती है, लूट को लूट करके खत्म करना चाहती है। ये कभी उदाहरण नहीं हो सकता है। कभी कीचड़ से कीचड़ को नहीं धोया जा सकता है। कीचड़ को धोने के लिए पानी और गंगा जल की आवश्यकता होती है। वही प्रधानमंत्री जी को कहते हैं कि प्रधानमंत्री जी जगिए, उठिए। और छप्पन इंच के सीना बोल रहे थे, आज चौदह इंच क्यों हो गया है? क्योंकि आपकी अपनी सरकार है।
तो Congress मानता है कि बंगाल में जो भी होता है वो कीचड़ है और manipur में जो हिंसा हुआ वो भी कीचड़ है।
सवाल Congress का नहीं है, सवाल इस बात का है कि narendra modi ji के शासनकाल में न केवल दलित, शोषित, वंचित, पिछड़ा अल्पसंख्यक को प्रताड़ित किया जा रहा है, जिस प्रकार से उनके राज, चाहे उत्तर प्रदेश हो, हरियाणा हो, आप manipur में देखा है, कभी आपने सुना था कि सरेआम सैकड़ों के झुंड में आज़ाद भारत में पहली बार ऐसी घटना हुई है जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार है कि सैकड़ों के झुंड में दो बेटियों को नग्न घुमाया जाए, उसके जिस्म नोचे जाए, उसको बलात्कार किया जाए, अंततः मार दिया जाए। आज़ाद भारत में कोई ऐसा उदाहरण है क्या? ये प्रधानमंत्री को शर्म से सर झुका लेना चाहिए, देश से माफी मांगना चाहिए, अपनी कुर्सी छोड़ देना चाहिए, अन्यथा बीरेन्द्र सिंह को बर्खास्त कर देना चाहिए। लेकिन प्रधानमंत्री थित्थर है, कुर्सी उनके लिए महत्वपूर्ण है, आवाम महत्वपूर्ण नहीं है।
जी हाँ, तो Congress के मुख्य प्रवक्ता है जिन्हें आप सुन रहे थे, इनका साफ तौर पे कहना है कि बीजेपी कीचड़ से कीचड़ को धोना चाहती है और यही कारण है कि बीजेपी अब मुद्दे को भटका रही है। फिलहाल Deswa News में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिएगा Deswa News में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना Deswa News का मकसद नहीं, Deswa News की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। Deswa News पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।